नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी। एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है आप ही के अपने चैनल स्पोर्ट्स Money Guruji पर। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले Mumbai Indians versus Chennai Super King के बीच खेले जाने वाले ipl 2022 के नेक्स्ट मुकाबले के बारे में। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में हम बात करेंगे ड्रीम टीम के बारे में, fan2play app की टीम के बारे में और साथ ही साथ हम बात करेंगे मेन टीम के साथ बैकअप टीम के बारे में, क्या ड्रीम टीम की मेन टीम हो सकती है, क्या ड्रीम की बैकअप टीम हो सकती है। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। उससे पहले फ्रेंड्स अगर आपने अभी तक हमें टेलीग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो टेलीग्राम हमारा Money Guruji के नाम से, लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है, तो जल्दी से हमें टेलीग्राम पर फॉलो कर लीजिएगा। इस मैच में चल रहे हैं, जैसा कि आपको पता है लास्ट मैच में करीब करीब तीन लाख रुपए से ज़्यादा के गिव अवे थे और इस मैच में भी होने वाले दो लाख रुपए से ज़्यादा के गिव अवे। लेकिन ध्यान रखना टेलीग्राम सर्च करने पर नहीं मिलेगा, जो लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी है उसी लिंक से आपको हमें टेलीग्राम पर फॉलो करना है। चलिए फ्रेंड्स सबसे पहले हम बात कर लेते हैं मैच डिटेल के बारे में। तो भैया ये जो मुकाबला खेला जाएगा वो इक्कीस अप्रैल को खेला जाएगा शाम को साढ़े सात बजे से D Y Patil sports stadium Mumbai के ग्राउंड पर यह मुकाबला होने वाला है। फ्रेंड्स सबसे पहले हम बात कर ले Money Guruji स्पेशल फैक्ट के बारे में। अगर हेड टू हेड मुकाबलों की अगर मैं बात करूं तो आप देखोगे दोनों ही टीमों के बीच में अभी तक जो मुकाबले खेले गए वो चौंतीस मुकाबले हुए हैं। उसमें मुंबई की टीम ने बीस मुकाबले जीते हैं तो चेन्नई की टीम ने चौदह मुकाबले अपने नाम किए। फिर टीम परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करूं तो आप देखोगे सीएसके की टीम ने छः मुकाबले खेले हैं, एक मुकाबला जीता है, वहीं पर पाँच मुकाबले इन्होंने हारे हैं। फिर हम बात करें यहाँ से मुंबई की टीम से तो भैया मुंबई की टीम ने छः मुकाबलों में से छः के छः मुकाबले हारे हैं, तो इतनी अच्छी फॉर्म नजर नहीं आ रही है इस सीजन में मुंबई की। बात कर लेते हैं प्लेयर परफॉर्मेंस के बारे में। तो प्लेयर परफॉर्मेंस में आप देख सकते हो ड्वाइन ब्रावो जब भी खेलते हैं मुंबई इंडियंस टीम के सामने उन्नीस मैचों में तीन सौ दो रन बनाकर आ रहे हैं, तेईस की एवरेज से, और तीस विकेट ये निकाल चुके। तो जाहिर सी बात है कैप्टन वाइस कैप्टन की बेहतरीन पिक आपके लिए बन सकती है। अगर आप मेन टीम में ना भी बनाओ तो जो बैकअप टीम आपकी होती है या ग्रैंड लीग जो होती है उसमें ड्वाइन ब्रावो को कैप्टन जरूर बना दीजिएगा। फिर हम बात करें मोइन अली की, तो भैया मोइन अली ने दो, दो मैच में अट्ठावन रन बनाए हैं उनतीस की एवरेज से और एक विकेट भी ये निकाल चुके हैं मुंबई के सामने। अब बात आती है जसप्रीत बुमराह की, जो कि इस सीजन में इतनी अच्छी लय में नजर नहीं आ रहे, लेकिन सीएसके के सामने बारह मैचों में ग्यारह विकेट ये निकाल कर आ रहे हैं। फिर हम बात करेंगे ऋतुराज गायकवाड़, जो कि इस सीजन पूरी तरह से फ्लॉप चल रहे थे, लेकिन लास्ट मैच में इन्होंने अपनी अपना दमखम दिखाया और बहुत ही बेहतरीन पारी खेली थी। मुंबई इंडियन टीम के सामने तीन मैचों में बानवे रन बनाकर आ रहे हैं, वो भी छियालीस की एवरेज से। अब ईशान किशन की मैं बात करूं तो ईशान किशन जब भी खेलते हैं चेन्नई के सामने छह मैचों में एक सौ सत्तर रन बनाए हैं, वो भी बयालीस की एवरेज से। तो जाहिर सी बात है कैप्टन वाइस कैप्टन की बेहतरीन पिक बन सकते हैं। फिर कैच वगैरह के पॉइंट, कैच वगैरह लेते हैं तो उनके पॉइंट भी इनको मिल जाते हैं। फिर अंबाती रायडू, अंबाती रायडू जब भी खेलते हैं मुंबई के सामने दस मैचों में दो सौ छप्पन रन बनाए हैं, वो भी छत्तीस की एवरेज से। लोग इनको अवॉइड कर कर चलेंगे, लेकिन ध्यान रखना अपनी ग्रैंड लीग या अपनी बैकअप टीम में इन्हें जरूर से ले लीजिएगा। फिर रविंद्र जडेजा की बात आती है तो भैया जब ये खेलते हैं मुंबई के सामने चौबीस मैच में अठारह विकेट निकाल कर आ रहे हैं और बारह की एवरेज से इन्होंने एक सौ अस्सी रन भी बनाए हैं। तो जाहिर सी बात है कहीं ना कहीं ग्रैंड लीग में आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। थोड़े से रिस्की प्लेयर मैं बताऊंगा, अगर वो चल गए तो आपको ग्रैंड लीग वोन करवा सकते हैं। रोहित शर्मा की मैं बात करूंगा, इनका एवरेज बहुत कमाल का है, ध्यान रखना सीएसके के सामने चौबीस मैच में छह सौ तिरानवे रन बनाए हैं, वो भी इकतीस की एवरेज से। सूर्य कुमार यादव का भी एवरेज बहुत अच्छा है सीएसके के सामने, दस मैच में दो सौ पचपन रन बनाए हैं, वो भी छत्तीस की एवरेज से। तो चलिए फ्रेंड्स बात कर लेते हैं पिच रिपोर्ट वैसे मैं आपको यहाँ पर शॉर्ट में बता देता हूँ, जो ये पिच है आप देखोगे इनका फर्स्ट इनिंग का जो एवरेज स्कोर है इस पिच का, इस ग्राउंड का, वो एक सौ सत्तावन का, जो कि क्लियरली दर्शा रहा है एक न्यूट्रल विकेट है, एक बैलेंस विकेट है। फिर हम बात करें स्कोरिंग पैटर्न से, तो आप स्कोरिंग पैटर्न से भी अंदाज़ा लगा सकते हो डेढ़ सौ से कम दस बार बने हैं, डेढ़ सौ से एक सौ उनसत्तर के बीच में भी दस बार बने हैं, लेकिन आप देखोगे एक सौ सत्तर से ऊपर ओनली आठ बार बने हैं, मतलब एक सौ सत्तर से एक सौ उनबे के बीच चार बार और एक सौ नब्बे से ऊपर चार बार। तो मैं मान के चलूँगा एक सौ पचास के करीब हमें स्कोर यहाँ पर देखने को मिल सकता है। तो चलिए फ्रेंड्स, ज़्यादा यहाँ पर हम डिटेल में बात नहीं करेंगे क्योंकि हमारे जो ऑफिशियल चैनल है Money Guruji, उन पर मैंने आपको डीपली ये सब चीज़ें समझा दी है, बता दी है। तो हम सबसे पहले देख लेते हैं दोनों ही टीमों की पॉसिबल playing 11. तो भैया सीएसके टीम से मैं बात करूं तो आप देखोगे ऋतुराज गायकवाड़ के साथ में रॉबिन उथप्पा आपको ओपनिंग करते हुए नजर आ सकते हैं। फिर मोइन अली है, शिवम दुबे है, अंबाती रायडू है। अब शिवम दुबे का बल्लेबाजी क्रम थोड़ा सा कंफ्यूजन भरा रहता है, कभी ये नंबर चार खेलते हैं, कभी ये नंबर पाँच पर खेलते हैं। फिर रविंद्र जडेजा है, एम एस धोनी है, ड्वाइन ब्रावो बहुत अच्छी लय में नजर आ रहे हैं। फिर महेश तीक्षणा भी बहुत अच्छी लय में नजर आ रहे हैं, पिछले दो मैचों में छह विकेट निकाल कर आ रहे हैं। फिर क्रिस जॉर्डन की जगह आपको चेंजेस देखने को मिल सकता है, एक बड़ा बदलाव आपको देखने को मिल सकता है, या तो ड्वाइन प्रिटोरियस खेल सकते हैं या एडम मिलने खेल सकते हैं। वहीं पर मुकेश चौधरी ने भी कंसिस्टेंटली विकेट निकाले हैं, तो ग्रैंड लीग में जरूर से ट्राई कर लीजिएगा। अब लास्ट मैच में आप गेंदबाजी देखोगे, मुकेश चौधरी ने तीन ओवर गेंदबाजी की थी लेकिन एक विकेट निकाल लिया था। महेश तीक्षणा ने चार ओवर में चौबीस रन देकर दो विकेट लिए थे। फिर आप देखोगे रविंद्र जडेजा ने तीन ओवर में पच्चीस रन देकर एक विकेट, तो ड्वाइन ब्रावो ने चार ओवर में तेईस रन देकर तीन विकेट निकाले थे। तो कहने का मतलब है कुछ मेन गेंदबाजों की अगर मैं बात करूं तो आप देखोगे ड्वाइन ब्रावो जो कि टीम के मेन गेंदबाज मैं कह सकता हूं, फिर महेश तीक्षणा, इन पर मुझे बहुत ज़्यादा भरोसा है, इन दोनों प्लेयर पर मुझे बहुत ज़्यादा भरोसा है, तो मेरी कोई भी टीम होगी ये दोनों तो मेरे फिक्स रहेंगे। फिर रविंद्र जडेजा जो कि बल्लेबाजी से भी कंट्रीब्यूट करते हैं और गेंदबाजी से भी, और कंसिस्टेंटली ये भी विकेट निकाल रहे हैं। फिर बाकी अगर आप थोड़ा सा रिस्क लेना चाहें तो मोइन अली को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो क्योंकि बल्लेबाजी के साथ गेंदबाजी भी करते हैं और हो सकता है कभी अगर इनको विकेट मिल गया पहले ओवर में तो ये चार ओवर पूरे भी कर सकते हैं, वो कोई फिक्स नहीं होता इनका। बात कर लेते हैं मुंबई इंडियन की टीम से। तो मुंबई की टीम से आप देखोगे रोहित शर्मा के साथ में ईशान किशन आपको ओपनिंग करते हुए नजर आ सकते हैं। फिर डी ब्रेवी से बहुत अच्छा काम कर रहे हैं अपनी टीम के लिए इस सीजन में। सूर्य कुमार यादव कंसिस्टेंटली बेहतरीन प्रदर्शन दे रहे हैं। फिर आप देखोगे तिलक वर्मा ने भी बहुत अच्छा काम किया। कहने का मतलब मुंबई की बल्लेबाजी तो बहुत अच्छी चल रही है लेकिन इनकी गेंदबाजी इतनी अच्छी, अच्छी नहीं है। अगर हम बात करें कायरन पोलार्ड की तो बल्लेबाजी क्रम बहुत ज़्यादा नीचे है, प्लस इनका माइनस पॉइंट है, ये गेंदबाजी कभी करते हैं कभी नहीं करते। फेबियन एलन लास्ट मैच में खेले थे, एक विकेट निकाला था। रिली मेरित अभी तक कोई खास काम इन्होंने किया नहीं है, हालांकि अगर ये खेलते हैं ये खेलेंगे या इनकी जगह कोई दूसरा खेल सकता है। फिर मुरुगन अश्विन ठीक ठाक ऑप्शन रहेगा, जयदेव उनादकट भी ठीक ठाक ऑप्शन है। जसप्रीत बुमराह बेहतरीन और बड़े प्लेयर है लेकिन इस सीजन में पूरी तरह से ये भाई साहब भी फ्लॉप चल रहे हैं। अगर मैं मुंबई की गेंदबाजी में से बात करूँ तो मेरी जो फेवरेट गेंदबाजी है, जो अगर मैं बात करूँ मेन बॉलर इनकी टीम के, तो जसप्रीत बुमराह, फिर हम बात करें यहाँ से टाइमन मिल, फिर हम बात करें फेबियन अलाइन, ये तीन बेहतरीन गेंदबाज है, तीनों ही एक्सपीरियंस गेंदबाज है। बाकी यंगस्टर आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। उदादकट ने लास्ट मैच में तीन चार ओवर में बत्तीस रन देकर दो विकेट जरूर लिए थे। मुरुगन अश्विन अच्छा काम करे, ऐसा नहीं है अच्छा काम नहीं करे, ये भी कंसिस्टेंटली विकेट तो निकाल ही रहे, चाहे एक विकेट इन्हें क्यों ना मिले। लास्ट मैच में भी इन्होंने एक विकेट निकाला था। तो चलिए फ्रेंड्स देख लेते हैं क्या रहेगी मेरी ड्रीम की मेन टीम और बैकअप टीम।
तो दोस्तों ड्रीम की टीम देखने से पहले सबसे पहले हम देख लेते हैं team fan to play app की, और यहाँ पर इस ऐप पर ले जाकर मैं आपको ये भी समझा दूंगा कौन से प्लेयर खेलेंगे कौन से नहीं खेलेंगे, ताकि आपको कंफ्यूजन ना रहे। इस ऐप की लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी है, सबसे पहले तो आप डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने पर जो बोनस यहाँ पर आप पर आपको मिलता है हंड्रेड परसेंट बोनस लीग चलती है, तो हंड्रेड परसेंट बोनस से खेलकर आप बहुत अच्छा विन कर सकते हो। और पच्चीस परसेंट बोनस, आप पच्चीस परसेंट तक जो बोनस है वो आप ग्रैंड लीग में भी यूज़ कर सकते हो। और पहले डिपॉजिट पर ये दो सौ परसेंट का बोनस भी दे रहे हैं और इनका जो एंट्री फीस वगैरह है वो भी बहुत कम है। बहुत अच्छा ऐप है, कहने का मतलब ओवरऑल लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो एक बार डाउनलोड जरूर कीजिएगा, चेक जरूर कीजिएगा। टीम की हम बात कर लेते हैं तो आप देखोगे विकेट कीपर सेक्शन में ईशान किशन और एम एस धोनी। एम एस धोनी का बल्लेबाजी क्रम आपको पता ही है बहुत ज़्यादा नीचे रहता है, तो फिलहाल मैं ईशान किशन को लेकर चलूंगा। बल्लेबाजी सेक्शन की बात करें, सूर्य कुमार यादव बेहतरीन खेल रहे हैं, रोहित शर्मा ओपनर है, ऋतुराज गायकवाड़ ओपनर है और रॉबिन उथप्पा ओपनर है अपनी अपनी टीम के। मतलब फिर आप चाहें तो अंबाती रायडू का जो रिकॉर्ड है वो सामने की टीम के सामने बहुत अच्छा है, तो ले सकते हो। शिवम दुबे, इनका बल्लेबाजी क्रम फिक्स नहीं रहता, कभी नंबर चार या नंबर पाँच पर खेलते हैं। फिर तिलक वर्मा भी है, लास्ट में एक और गेंदबाजी भी की थी, तो ग्रैंड लीग में ट्राई कर लेना, हो सकता है एक से दो और गेंदबाजी करे उनमें विकेट भी इनको मिल जाए। बाकी आपकी इच्छा है। मैं फिलहाल रॉबिन उथप्पा, ऋतुराज गायकवाड़, रोहित शर्मा और मैंने यहाँ से लेकर चलूँगा सूर्य कुमार यादव को। ऑलराउंडर मैंने तीन लिए, उसमें आप देखोगे पहले ऑलराउंडर मैंने लिए हैं मोइन अली, दूसरा मैंने लिया है रविंद्र जडेजा और तीसरे जो ऑलराउंडर मैंने लिए हैं वो लिए है डी ब्रेविस, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं अपनी टीम के लिए। बाकी चेंजेस की बात करें तो आप पोलार्ड को ले सकते हो, आप फेबियन अलाइन को ले सकते हो, लेकिन हाँ ध्यान रखना अगर ड्वाइन प्रेटोरियस इस मैच में खेलते हैं, जो कि मुझे लग रहा है खेलने चाहिए, अगर ड्वाइन प्रेटोरियस खेलते हैं तो मैं डी ब्रेविस की जगह ड्वाइन प्रेटोरियस को लेकर चलूँगा। फिर हम बात कर लें यहाँ से बॉलिंग सेक्शन की, तो बॉलिंग सेक्शन में जैसा कि मैंने नोट्स में आपको बता दिया है, ड्वाइन ब्रावो और महेश तीक्षणा मेरे फिक्स रहेंगे और तीसरे जो बॉलर मैंने लिया है जसप्रीत बुमराह, तीनों ही एक्सपीरियंस गेंदबाजों को। बाकी उनादकट का ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है। फिर आप देखोगे क्रिस जॉर्डन अगर खेलते हैं तो ले सकते हो, इनकी जगह फिलहाल मिलने एडम मिलने या फिर प्रिटोरियस खेल सकते हैं। फिर ग्रैंड लीग पिक की बात करूँ तो ये दोनों प्लेयर आपके लिए ग्रैंड लीग पिक बन सकते हैं, मुकेश चौधरी और मुरुगन अश्विन दोनों कंसिस्टेंटली विकेट निकाल रहे हैं। चलिए कैप्टन वाइस कैप्टन की बात कर लें तो मेरे कैप्टन रहेंगे वो रहेंगे ईशान किशन, वाइस कैप्टन मेरे रहेंगे रोहित शर्मा। तो चलिए टीम का प्रीव्यू देख लेते हैं, उसके बाद हम ड्रीम की टीम देखेंगे। तो मेरी जो टीम है फैन टू प्ले ऐप की, ध्यान रखना ये फैन टू प्ले ऐप की टीम है, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो एक बार डाउनलोड जरूर कीजिएगा। तो आप देखोगे यहाँ से रॉबिन उथप्पा, ऋतुराज गायकवाड़, रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव, ईशान किशन, पांचों ही बेहतरीन बल्लेबाज मैंने लिए हैं। फिर डी ब्रेविस बहुत अच्छे ऑलराउंडर है, रविंद्र जडेजा, मोइन अली, महेश तीक्षणा, ड्वाइन ब्रावो चारों ही मेन गेंदबाज मैं कह सकता हूँ, हालांकि मोइन अली और रविंद्र जडेजा बल्लेबाजी से कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। फिर जसप्रीत बुमराह को यहाँ पर मैंने लिया। कोई भी चेंजेस करूंगा मैं आपको टेलीग्राम पर बताऊंगा। चलिए आप देख लेते हैं ड्रीम की टीम। तो फ्रेंड्स ड्रीम ऐप की टीम मेरी कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पर आप देख सकते हो ईशान किशन, रोहित शर्मा, डी ब्रेविस, सूर्य कुमार यादव, चारों ही मेन यहाँ पर मैंने टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज लिए हैं मुंबई के, फिर रॉबिन उथप्पा, ऋतुराज गायकवाड़ दोनों ओपनर लिए हैं सीएसके के। नंबर तीन बल्लेबाज मोइन अली मेरी टीम में आ जाते हैं, गेंदबाजी से भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। फिर रविंद्र जडेजा, ड्वाइन ब्रावो और महेश तीक्षणा तीनों ही मेन गेंदबाज मेरी टीम में आ जाते हैं। हालांकि यहाँ पर मैंने जसप्रीत बुमराह को लिया है, अगर आप चाहें तो थोड़ा रिस्क लेना चाहें, अगर एडम मिलने खेलते तो यहाँ पर आप एडम मिलने को लेकर चल सकते हैं। ये तो हुई मेरी मेन टीम। अब बैकअप टीम की बात कर लेते हैं। तो दोस्तों जो बैकअप टीम है उसमें मैं थोड़ा सा रिस्क लेकर चलूंगा, रिस्क तो नहीं कह सकता, लेकिन हाँ टाइमन मिल बहुत ही बेहतरीन गेंदबाज है, ओनली नौ या दस परसेंट लोगों की टीम में जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तब। फिर फेबियन एलन को भी बहुत कम लोगों ने ले रखा है, फेबियन एलन बल्लेबाजी से भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं और टाइमन मिल अगर पहले इनकी गेंदबाजी हुई तो भैया दो से तीन विकेट ये निकालने की क्षमता रखते हैं। तो बैकअप टीम में मैंने इन दोनों को लिया है, लेकिन अगर आप चेंज करना चाहें तो आपके पास जो ऑप्शन, पहले मैं आपको बता दूँ अगर ड्वाइन प्रिटोरियस खेलेंगे तो फेबियन एलन की जगह मैं ड्वाइन प्रिटोरियस को लेकर चलूंगा। बाकी जो भी अच्छे ऑप्शन आपके लगते हैं आप उनमें से चेंजेस कर सकते हो। कैप्टन वाइस कैप्टन का ऑप्शन की बात करूं तो ड्वाइन ब्रावो और महेश तीक्षणा मुझे बेहतरीन ऑप्शन लग रहा है गेंदबाजी में से कैप्टन वाइस कैप्टन का। हालांकि बल्लेबाजी में से तो बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे, आप चाहें तो रविंद्र जडेजा ऑलराउंडर इन, इनको भी कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। फ्रेंड्स वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो वीडियो को एक लाइक करके और कमेंट करके जरूर बताइए। और टेलीग्राम पर इस में, इस मैच में होने वाले हैं दो लाख रुपए से ज़्यादा के गिव अवे। टेलीग्राम के लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए, सर्च करने पर हमारा चैनल नहीं मिलेगा, जो लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी उसी से आपको हमें टेलीग्राम पर फॉलो करना है। Thank you very much.